Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. दोस्तों, 11 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद B.Ed वालों के लिए एक अच्छी खबर आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। देखो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें तो दिसंबर तक आपको डेढ़ लाख शिक्षकों की भर्ती देखने को मिलेगी। इसमें PRT यानी कि प्राइमरी के साथ साथ TGT यानी कि नौवीं और दसवीं और PGT के साथ साथ कक्षा छः सात आठ यानी कि जूनियर के लिए भी पद रहेंगे। इस बात की जानकारी यहाँ पर हमको प्राप्त हो रही है। तो फ्रेंड्स, ये खबर जो है ये आज के अखबारों में प्रकाशित भी हुई है। आपको बताना चाहूँगा कि वर्तमान में जो बिहार में शिक्षक भर्ती चल रही है उसमें अगर देखा जाए तो B.Ed को अलाउ किया गया है, लेकिन जो एक्सपर्ट हैं उनके मुताबिक ये ये जानकारी निकल के सामने आ रही है कि इस भर्ती में लगभग सत्तर से अस्सी हज़ार पद भरे नहीं जा सकेंगे, यानी कि ये जो पद होंगे वो खाली रह जाएंगे। तो इसके लिए ये जो पद इस भर्ती में बचेंगे, साथ ही साथ जो नए पद अभी रिक्त हो रहे हैं, जो लोग रिटायर हो रहे हैं, उनको जोड़कर अगर देखा जाए तो लगभग डेढ़ लाख से ज़्यादा शिक्षकों के लिए एक शिक्षक भर्ती दिसंबर में या फिर लोकसभा चुनाव के जस्ट पहले रिलीज कर दी जाएगी, क्योंकि इस समय देखा जाए तो बिहार में शिक्षकों की हर स्तर पर बहुत अधिक कमी है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, भास्कर एक्सक्लूसिव और वर्तमान भर्ती प्रक्रिया में पद खाली रहेंगे, इसीलिए आएगी वैकेंसी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो डिटेल्स है वो आपको ज़रूर ध्यान से देख, देखना चाहिए। शिक्षक भर्ती का दूसरा चरण साल के अंत तक आएगी डेढ़ लाख वैकेंसी। तो आपको मैं यहाँ पर थोड़ा सा जूम करके तथ्यों को समझाने का प्रयास करता हूँ ताकि चीज़ों को आप बेहतर ढंग से समझ पाएँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि अगर देखा जाए तो मध्य विद्यालय को हाई स्कूल में अपग्रेड तो कर दिया गया है, लेकिन इसके लिए इन स्कूलों में पर्याप्त शिक्षक नहीं है। नतीजा, पढ़ाई बुरी तरह प्रभावित है। तो बिहार में पचहत्तर हज़ार स्कूलों में कक्षा एक से बारह तक शिक्षकों के अभी लगभग ढाई लाख पद खाली हैं। ये पद मामूली नहीं है, कुल मिला के देखा जाए तो ढाई लाख पद यहाँ पर रिक्त हैं। अभी बीपीएससी से 1.70 लाख यानी कि एक लाख सत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया चल रही है। सितंबर में इसका रिजल्ट भी आ जाएगा। यह प्रक्रिया पूरी होते ही बीपीएससी से इस साल के अंत तक दूसरे चरण में शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया जो है वो शुरू कर दी जाएगी। और जानते हैं आप कि इसके लिए बिहार में जो एसटीटी होता है, जिसके आधार पर नौवीं दसवीं और ग्यारहवीं बारहवीं में शिक्षकों की भर्ती की जाती है, ये फिलहाल फॉर्म लिए जा रहे हैं और परीक्षा भी करवा ली जाएगी। एस के बारे में कहा जा रहा है कि हर हालत में नवंबर तक इसका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा और किसी कारण से इस साल के अंत तक अगर ये वैकेंसी नहीं आ पाई तो 2024 में लोकसभा चुनाव आचार संहिता लागू होने के पहले पहले हर हाल में ये वैकेंसी आ जाएगी। अनुमान है कि एक लाख सत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में लगभग सत्तर से अस्सी हज़ार पद जो हैं वो खाली रह जाएंगे। इसे दूसरे चरण में जोड़ा जाएगा। दूसरे चरण में लगभग डेढ़ लाख शिक्षकों की जो भर्ती है वो की जाएगी। तो बीपीएससी से वर्तमान में चल रही शिक्षक भर्ती में बचे सीटों के साथ ही स्कूलों में रिटायर हुए जो शिक्षक हैं उनकी संख्या भी नए सिरे से आकलित करवाई जाएगी और उन सीटों को भी इस नई भर्ती में ऐड किया जाएगा। तो शिक्षा विभाग की तैयारी है कि बीपीएससी से वर्तमान शिक्षक भर्ती प्रक्रिया पूरी होते ही तुरंत अगली वैकेंसी जो है वो करवा ली जाए। बीपीएससी भी इसके लिए अभी से तैयारी में लग गया है। नवंबर तक एसटीटी का रिजल्ट जारी हो जाएगा। इसके बाद नवंबर या फिर दिसंबर तक ये जो नई वैकेंसी डेढ़ लाख वाली ये आ जाएगी। अब जानकारी ये मिल रही है यहाँ पर कि अगली बार जो वैकेंसी आएगी उसमें इस बार आपने देखा था कि कक्षा छः सात आठ के लिए यानी कि जूनियर के लिए कोई वैकेंसी नहीं थी, लेकिन अगली बार छः सात आठ के लिए भी वैकेंसी रहेगी। वर्तमान में जिलों से कक्षा छः से आठ के लिए रिक्ति लगभग बत्तीस हज़ार बताई गई है, मतलब बत्तीस हज़ार शिक्षकों के जो पद हैं वो जूनियर में खाली हैं। लेकिन वैकेंसी नहीं आने का कारण बताया गया कि कक्षा एक से पाँच तक के B.Ed ग्रेड के शिक्षकों को कक्षा छः से आठ तक के शिक्षक पद पर प्रोन्नति दी जाएगी। इसीलिए अगली बार कक्षा छः सात आठ तक के लिए पदों के लिए रिक्ति आएगी, क्योंकि B.Ed वाले तो मतलब अब B.Ed का जो मैटर है वो आप समझ ही रहे हैं। तो वर्तमान शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया की रिक्ति में कक्षा छः से आठ तक के लिए लगभग उन्नीस सौ पदों के लिए रिक्ति आती, इसीलिए इसे होल्ड कर दिया गया और अगली भर्ती में इसे शामिल किया गया। मतलब इस बार अगर आती भी तो उन्नीस सौ पद होते, लेकिन अगली बार ये जो पद होंगे वो बत्तीस हज़ार है। तो लमसम आप ये मान चलिए कि ये लगभग पच्चीस से तीस के बीच में ये वैकेंसी रहेगी जूनियर वाली। और साथ ही साथ हाई स्कूल में शिक्षक पद के लिए पर्याप्त संख्या में अभ्यर्थी मिल जाएं, इसके लिए एस टी टी हो रही है, आवेदन लिए जा रहे हैं, नवंबर तक रिजल्ट भी करवा लिया जाएगा। इसके बाद नई वैकेंसी आएगी। बीपीएससी दूसरे फेज में शिक्षक भर्ती की तैयारी में है। पिछले दिनों आयोग और शिक्षा विभाग के अधिकारियों की बैठक में साफ हो गया है कि प्रथम फेज के बाद दूसरे चरण की जो भर्ती है वो करवाई जाएगी। नई भर्ती में सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी लागू होगा। अब एनसीटी अगर गाइडलाइन जारी कर देता है, अभी तक तो गाइडलाइन जो है वो जारी नहीं हुई है, लेकिन अगर एनसीटी गाइडलाइन जारी कर देगा तो डेफिनेटली जारी करेगा। तो फिलहाल अभी तो आप यही मान चलिए कि हो सकता है कि कक्षा एक से पाँच तक में B.Ed को शामिल ना किया जाए, सीनेरियो बदल भी सकता है, हो सकता है कि शामिल कर भी लिया जाए, किस्मत की बात है। अभी भी भर्ती प्रक्रिया में पर्याप्त अभ्यर्थी नहीं है। वर्तमान में जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है अगर उसको देखा जाए देखो, इसमें जो एस टी टी का मैटर था उसी वजह से सिर्फ बिहार के जो अभ्यर्थी थे वही आवेदन कर पाए, लेकिन इस बार एस टी टी में सभी स्टेट के जो अभ्यर्थी हैं उनको अलाउ किया गया है, तो सभी लोग आवेदन कर रहे हैं। अगली बार ये नौबत नहीं रहेगी, अगली बार जो आवेदन होंगे पर्याप्त होंगे। कक्षा ग्यारह बारह में रिक्तियाँ जो थी वो सत्तावन हज़ार थी, आवेदन मात्र चालीस हज़ार आए हैं, लेकिन अगली बार तो ऐसा होगा नहीं। और नौ और दस के लिए रिक्ति से मात्र दोगुने ही अभ्यर्थी हैं, तो ये स्थिति है। और एक्सपर्ट की राय, एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि पद खाली रहेंगे ही, इसीलिए दूसरी वैकेंसी आएगी और आएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो न्यूज़ है ये आपके लिए बहुत ही सकारात्मक है। यहाँ पर PRT के साथ साथ TGT, PGT और जूनियर तीनों लेवल पर बात हो रही है शिक्षक भर्ती की, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो डेफिनेटली जो है ये एक गुड न्यूज़ है सभी के लिए जो लोग शिक्षक बनना चाहते हैं, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम के हों, बीटीसी हों या फिर B.Ed हों। तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा और ऐसी खबरें आप लगातार चाहते हैं तो और लेटेस्ट अपडेट, बिल्कुल जेन्युइन न्यूज़ अगर आप चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.